नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आदर्श और स्वागत है आपका study iq में। आज का वीडियो एक इन्फॉर्मेशन वीडियो है जहां पे मैं आपको Ministry of Health and Family Welfare की गाइडलाइंस के बारे में बताऊंगा जो उन्होंने फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस के फॉर्म में अपनी वेबसाइट में रिलीज़ करी है। और ये इस सीरीज़ का दूसरा वीडियो है। ये क्वेश्चंस वैक्सीन रजिस्ट्रेशन, उनके साइड इफेक्ट्स, वैक्सीन की ऑथेंटिसिटी और अलग अलग वैक्सीन्स की क्वेरी से रिलेटेड हैं। तो चलिए चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पूरे वर्ल्ड में जो मल्टीपल वैक्सीन्स हैं उनमें से कैसे एक या उससे ज़्यादा वैक्सीन सेलेक्ट करी जाती हैं एडमिनिस्ट्रेशन के लिए। मिनिस्ट्री बताती है कि जो सेफ्टी और एफिकेसी डेटा क्लिनिकल ट्रायल से आते हैं उन्हें एग्जामिन किया जाता है ड्रग रेगुलेटर ऑफ इंडिया के द्वारा लाइसेंस दिए जाने से पहले। इसलिए जिन भी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन्स को लाइसेंस मिलता है उनके पास रिलेटिवली ज़्यादा सेफ्टी और एफिकेसी होती है। हालांकि इंश्योर किया जाना ज़रूरी है कि वैक्सीन का शेड्यूल एक ही वैक्सीन से पूरा किया गया है, क्योंकि अलग अलग कोविड नाइन्टीन वैक्सीन्स इंटरचेंजेबल नहीं है। दूसरा सवाल, क्या इंडिया के पास कैपेसिटी है कि वो इतनी सारी वैक्सीन्स को टू से एट डिग्री सेल्सियस में स्टोर कर पाए और रिक्वायर्ड टेम्परेचर पर उन्हें ट्रांसपोर्ट कर पाए? इसके जवाब में मिनिस्ट्री बताती है कि इंडिया दुनिया के सबसे बड़े इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम्स में से एक चलाती है, जहां पर छब्बीस मिलियन न्यूबॉर्न्स और उनतीस मिलियन प्रेग्नेंट वुमेन को वैक्सीन दी जाती हैं। इसके अलावा वैक्सीन प्रोग्राम के मैकेनिज्म को स्ट्रेंथन और गियर अप कर दिया गया है कंट्री की लार्ज और डाइवर्स पॉपुलेशन को वैक्सीनेट करने के लिए। क्या कोई प्रिवेंटिव मेजर्स या प्रिकॉशंस हैं जो सेशन साइट पे जाने से पहले फॉलो किए जाने चाहिए? मिनिस्ट्री का कहना है कि सबसे रिक्वेस्ट की जा रही है कि कोविड नाइन्टीन वैक्सीन लेने के बाद एटलीस्ट आधे घंटे वैक्सीनेशन सेंटर पर रेस्ट करें। अगर आपको कोई डिस्कम्फर्ट या अनईजीनेस फील होता है तो अपने nearest health authority, A N M या आशा को बताएं। और कोविड नाइन्टीन अप्रोप्रिएट बिहेवियर को ज़रूर फॉलो करें, जैसे कि मास्क पहनना, हैंड सैनिटाइजेशन करते रहना और फिजिकल डिस्टेंस या कहें छः फीट या दो गज की दूरी ज़रूर बनाए रखें। कौन सी वैक्सीन ज़्यादा बेटर है, कोविशील्ड या कोवैक्सीन? इस क्वेश्चन को आंसर करते हुए मिनिस्ट्री कहती है कि इंडिया में यूज़ की जाने वाली दोनों ही वैक्सीन में कोई हेड टू हेड कंपैरिजन नहीं है, तो किसी एक वैक्सीन के ऊपर दूसरे को चूज़ नहीं किया जा सकता। दोनों ही वैक्सीन इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने में और साथ ही साथ एक इंसान को डिजीज़ की सीवियर स्टेट में जाने से बचाएंगी। एक लॉन्ग टर्म इफेक्ट के तौर पे देखें तो ये एल्डर पीपल और ऐसे लोग जो कोमॉर्बिड हैं उनको डेथ से बचाएगी। ऐसी कौन सी मेडिसिन्स हैं जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन लिए जाने के पहले अवॉइड की जानी चाहिए और कितने वक्त तक? फिलहाल के लिए ऐसी कोई भी इंस्ट्रक्शन नहीं आया है। एक इंसान अपनी रेगुलर मेडिसिन्स ले सकता है बिना किसी रुकावट के, बस उसे वैक्सीनेटर को वैक्सीन लेने से पहले उन मेडिसिन्स के बारे में इन्फॉर्म कर देना चाहिए। क्या जिन लोगों को क्रोनिक डिजीज़ हैं उनके लिए वैक्सीन नहीं यूज़ करी जानी चाहिए? मिनिस्ट्री का कहना है कि क्रोनिक डिजीज़ और मॉर्बिडिटीज़ जैसे कि cardiac, neurological, pulmonary, metabolic, renal etcetera के केस में वैक्सीन्स ना लेने का कोई सजेशन नहीं है। इनफैक्ट ऐसे लोग जिन्हें कोमॉर्बिडिटी है उन्हें कोविड नाइन्टीन वैक्सीन कोविड के सीवियर रिस्क और डेथ से बचाएगी। अगर किसी इंसान को कैंसर, डायबिटीज़, हाइपरटेंशन जैसी डिजीज़ है तो क्या वो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन ले सकता है? या फिर अगर मैं H T N, D M, C K D, heart disorder या लिपिड डिसऑर्डर से सफ़र कर रहा हूँ तो क्या मैं वैक्सीन ले सकता हूँ? इसका जवाब है हाँ।
एक इंसान जो एक या एक से ज़्यादा कोमॉर्बिड कंडीशन से सफ़र कर रहा है वो हाई रिस्क कैटेगरी में है, उन्हें ज़रूरत है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन दिए जाने की। ओवरऑल वैक्सीन सेफ है और इसकी एफिकेसी भी अच्छी है ऐसे एडल्ट्स के लिए जिन्हें कोमॉर्बिडिटीज़ हैं। पर अगर आप किसी स्पेसिफिक रीज़न को लेकर कंसर्न हैं तो आप अपने डॉक्टर से प्लीज़ कंसल्ट करें। कई लोगों के मन में वैक्सीन्स के इमरजेंसी और रेस्ट्रिक्टेड यूज़ को लेकर भी क्वेश्चंस थे जिन्हें मिनिस्ट्री ने एड्रेस किया है। E U A emergency use authorisation या परमिशन फॉर रेस्ट्रिक्टेड यूज़ क्या है? ई यू ए यानी इमरजेंसी यूज़ ऑथराइजेशन एक रेगुलेटरी मैकेनिज्म है जो अलाउ करता है मेडिसिन्स या वैक्सीन को कि वो लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज़ जैसे कि कोविड नाइन्टीन की कंडीशन और इम्पैक्ट को रोक पाएँ या कम कर पाएँ। हालांकि ई यू ए ग्रांट किए जाने से पहले लेबोरेटरी और क्लिनिकल डेटा जिसमें quality, safety, protection of protective antibodies और एफिकेसी इंक्लूडेड है, उसका रिगरस असेसमेंट किया जाता है। सेफ्टी एक क्रिटिकल एस्पेक्ट है स्क्रूटनी का और रिस्क वर्सेस बेनिफिट इवैल्यूएशन भी किया जाता है पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी को ध्यान में रखते हुए। किसी भी वैक्सीन को लाइसेंस तभी मिलता है जब मैन्युफैक्चरर कंप्लीट डेटा सबमिट कर देता है। इंडियन रेगुलेटर्स के द्वारा दिए जाने वाला E U A global guidelines के साथ अलाइंड है। क्या ई यू ए यानी इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन एक नई प्रोसेस है जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के लिए इंट्रोड्यूस की गई है? मिनिस्ट्री बताती है कि ई यू ए का कॉन्सेप्ट दुनिया में हमेशा से रहा है लोगों की लाइफ बचाने के लिए लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज से, वैक्सीन्स और मेडिसिन की हेल्प से, जबकि कंपनीज लगातार इफेक्टिव और एडिशनल इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करती रहती है फुल लाइसेंस को इनेबल करने के लिए। पहले भी ई यू ए को ग्रांट किया गया है अलग अलग वैक्सीन्स के लिए, for example anthrax, Ebola, enterovirus, H seven N nine, influenza और मिडल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम के केस में भी ई यू ए को ग्रांट किया गया था। जनवरी ट्वेंटी नाइनटीन तक nine Covid nineteen vaccine emergency use में थी अलग अलग कंट्रीज में पूरी दुनिया में। वैक्सीन के क्लिनिकल ट्रायल के phase one, two and three क्या हैं? वैक्सीन्स के ट्रायल अलग अलग फेज में होते हैं। पहला फेज होता है प्री क्लिनिकल ट्रायल, जहां पे वैक्सीन डेवलपमेंट लेबोरेटरी एनिमल्स के ऊपर किया जाता है। फिर आता है phase one of clinical trial. ये trial short number of participants के ऊपर किया जाता है। इसका मेन मकसद इम्यून रिस्पॉन्स, वैक्सीन सेफ्टी और राइट डोज को डिटरमाइन करना होता है। फेज वन के बाद आता है phase two of clinical trials, जिनको कुछ सौ लोगों के ऊपर किया जाता है। इसका मेन मकसद वैक्सीन की इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट करने की एबिलिटी के बारे में पता करना होता है। फेज टू के बाद phase three of clinical trial में थाउजेंड्स ऑफ लोग पार्टिसिपेट करते हैं। इसका मेन एम वैक्सीन की इफेक्टिवनेस को चेक करना होता है डिजीज के अगेंस्ट और लार्जर ग्रुप्स के लिए इसकी सेफ्टी को भी। फेज थ्री ट्रायल्स में लगभग एक से दो साल का समय लगता है। बच्चों को वैक्सीनेशन क्यों नहीं प्रोवाइड करी जा रही है जो यूजुअल टारगेट होते हैं? मिनिस्ट्री का कहना है कि कोविड नाइन्टीन सभी एज ग्रुप्स को अफेक्ट करता है, पर इसकी मॉर्बिडिटी और मॉर्टेलिटी सेवरल टाइम्स ज़्यादा है ऐसे लोगों में जिनकी एज फिफ्टी ईयर्स से ज़्यादा है।
चिल्ड्रन या तो एसिम्टोमेटिक हैं या माइल्ड सिम्टम शो कर रहे हैं। इवैल्यूएशन की जनरल प्रैक्टिस के अकॉर्डिंग भी कोई भी नई वैक्सीन का इवैल्यूएशन पहले ओल्डर पॉपुलेशन के ऊपर किया जाना चाहिए और फिर एज रिडक्शन होता है सेफ्टी और वैक्सीन की इफेक्टिवनेस चेक करने के लिए कम एज वाले पॉपुलेशन में। जो वैक्सीन अभी अवेलेबल हैं उनका इवैल्यूएशन अभी तक चिल्ड्रन पे नहीं किया गया है। कुछ क्लिनिकल ट्रायल्स चल रहे हैं जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की इफेक्टिवनेस और सेफ्टी बच्चों के ऊपर चेक करेंगे। इंडिया में अवेलेबल दोनों वैक्सीन्स के डेवलपमेंट के लिए कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ करी गई है? कोविशील्ड वैक्सीन जो बनाई जा रही है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा, उसमें viral vector based technology use की जा रही है जो इबोला वैक्सीन को बनाने के लिए भी यूज़ में ली गई थी। वहीं बात करें कोवैक्सीन की तो इसको बनाया जा रहा है भारत बायोटेक के द्वारा। ये वैक्सीन एक होल विरियन इनएक्टिवेटेड वैक्सीन है। इसी टेक्नोलॉजी को यूज़ करके इन्फ्लुएंजा, रेबीज और हेपेटाइटिस ए की वैक्सीन भी बनाई गई थी। दोनों ही वैक्सीन को कोल्ड चेन टेम्परेचर की ज़रूरत है। इस कोल्ड चेन को कैसे मेंटेन किया गया है वैक्सीन के स्टोरेज और ट्रांसपोर्टेशन के दौरान? मिनिस्ट्री के हिसाब से दोनों वैक्सीन को टू से एट डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर में स्टोर किया जाना चाहिए। दोनों वैक्सीन के लिए कोल्ड चेन को active and passive cold chain equipment से मेंटेन किया जा रहा है। ये इक्विपमेंट लगभग इंडिया के twenty nine thousand cold chain ports के अक्रॉस अवेलेबल हैं। क्या कोविशील्ड सेम वैक्सीन है जो यू के में दी जा रही है एस्ट्राजेनेका के द्वारा? मिनिस्ट्री का कहना है कि हाँ, कोविशील्ड जो मैन्युफैक्चर करी जा रही है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा, वो सेम पेटेंट टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है जिस पे एस्ट्राजेनेका वैक्सीन बेस्ड है। क्या मेरे पास चॉइस रहेगी कि मैं कौन सी वैक्सीन लगवाना चाहता हूँ? वैक्सीन का अवेलेबिलिटी, डिस्ट्रीब्यूशन प्लान और बेनिफिशियरीज लोड के अकॉर्डिंग इंडिया के अलग अलग पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। सो अभी के लिए वैक्सीन के चॉइस का ऑप्शन अवेलेबल नहीं होगा। इंडियन रेगुलेटर्स ने कोवैक्सीन को क्लिनिकल ट्रायल्स के थर्ड फेज के रिजल्ट से पहले ही ऑथराइजेशन दे दिया है। हम इसको कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं? मिनिस्ट्री ने इस बात का जवाब देते हुए कहा है कि हम कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक से गुजर रहे हैं। कोविड नाइन्टीन ने कॉज किया है सोशल डिसरप्शन, इकोनॉमिकल डाउनटर्न और सिग्निफिकेंट नंबर ऑफ डेथ। और ऐसे में पैंडेमिक को कंट्रोल करने के लिए सोसाइटी और सिस्टम को कुछ ऐसे स्टेप्स लेने ही होंगे जिन्हें ड्रास्टिक कहा जा सकता है। कोवैक्सीन का प्री क्लिनिकल और क्लिनिकल डेटा, जिसमें फेज वन एंड टू का कंप्लीट डेटा इंक्लूडेड है, फेज थ्री के पार्शियल डेटा के साथ रेगुलेटर्स के द्वारा थोरली स्क्रूटनाइज किया गया है। ये डेटा दिखाता है कि वैक्सीन सेफ है और एक अच्छा एंटीबॉडी रिस्पॉन्स जनरेट करती है। हालांकि ये वैक्सीन किस एक्सटेंट तक रेसिपेंट्स को डिजीज से प्रोटेक्ट करेगी ये पूरी तरह पता नहीं चला है, इसलिए रेगुलेटर्स ने इसे ट्रायल मोड पे ही अलाउ किया है। दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी एंड प्लीज़ इसे अपने दोस्त रिश्तेदारों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि हम अवेयर हो पाएँ वैक्सीन से रिलेटेड जानकारी के बारे में और अपना ट्रस्ट बढ़ा पाएँ इंडिया में दी जाने वाली वैक्सीन को लेके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।